नमसकार एक्बाब फिर help Size आपका स्वागत है। क्रेडित में है, और एक्बाब फिर से आपके ली लेकर आई हूं बिजनस से जूरी कुछ बात हैं और आज हम बात करेंगे कि अगर आप बिजनस शुरू करना चाहते हैं या आप पूरा मन बना चुके हैं कि अब कुछ तिनों बाद आपका business start होने वाला है तो कौन-कौन से ऐसे सरकारी दस्तावेश हैं या फिर कौन-कौन से ऐसे certificates हैं जो आपको लेने पड़ेंगे कोई भी आप business शुरू करते हैं चाहिए वो छोटा हो या बड़ा हो आपको legal formalities से गुजरना ही पड़ता है तो ऐसे में आपको कौन-कौन से ऐसी formalities हैं जो करनी पड़ेगी कौन-कौन से ऐसे दस्तावेश हैं जो आपको fill up करने पड़ेंगे और कैसे आप करेंगे online, offline ये तमाम चीज़ें आप इस वीडियो के जरिये जान पाएंगे तो उसके लिए आपको वीडियो को एंट तक देखना है वीडियो पसंद आए तो like कीजिए, share का button दबाईए और subscribe कीजिए हमारा channel, bell icon का button जरूर दबाईएगा और comment section में लिखेगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और कैसे वीडियो आप business को लेकर देखना चाहेंगे तो चलिए, बिना देर की शुरुआत करते हैं कि कैसे कौन सा business आप कर सकते हैं कौन से business के लिए आपको कौन सा legal formality से गुजरना पड़ेगा, देखिए व्यपार पंजी करण क्या होता है? जब भी हम किसी व्यवसाय को शुरू करते हैं तो उस व्यवसाय की जानकारी सरकार को भी भली भाती होता है जब भी हमारा व्यवसाय होता है और ये अती आवश्यक इसलिए हो जाता है तांकि आपका business सरकार की सूची में अंकित हो सके तथा सरकारी कारयाले को जानकारी मिल सके इससे सरकार और कारोबारी दोनों को सहूलियत होती है कारोबारी को सरकार द्वारा चलाई गई लापरद योजनाओं का लाब मिलता है वहीं सरकार को उचित टेक्स वसूल करने में मदद मिलती है रेजिस्ट्रेशन के बाद आपकी कमपनी या कारोबार में होने वाला नुक्तान सिर्फ अब केवल आपका ही नहीं रह जाता प्रदान होगा अता है अपने सभी कानूनी दस्तावेजों को एक फाइल के रूप में सू विवस्तित तरीके से सेट करके अपने पास तयार रखें आए जानते हैं उन दस्तावेजों के बारे में जो रेजिस्ट्रेशन की द्रिष्टी से महत्वपूर्ण है आधार कार्ड, पहचान पत्र, एड्रेस प्रूफ, कारोबार का नाम और कारोबार का काम, बिजनस का एड्रेस सेवं एड्रेस प्रूफ, आए प्रमान पत्र तो इन दस्तावेजों के होने पर ही आपको रेजिस्ट्रेशन का लाब मिल सकेगा तथा ये सबी दस्तावेश भारत सरकारदवारा मानिता प्राप्त अत्वा भारत सरकारदवारा प्रमानित होना अवश्यक है वैसे तो आज के इस टेकनॉलोजी वाले जमाने में औलाइन प्लैटफॉर्म के माध्यम से हम किसी भी प्रकार के बिजनस का रिजिस्ट्रेशन घर बैठे कर सकते हैं लेकिन हमें लीगल तरह से काम करना हमारे बिजनस के लिए बहुत जरूरी हो जाता है जो हम online platform के माद्यम से संपूर्ण तरीके से नहीं कर सकते बलकि उन सभी प्रक्रियाओं को पूरा करने के लिए सरकारी कार्यालियों का सहारा लेना ही पड़ता है लगू उद्यों का business registration कराने से पहले हमें ये जाना अती आवश्यक हो जाता है कि ववसाय के लिए कितने प्रकार के पंजीकरण कराने की ज़रूरत पड़ती है तथा उनसे संबंदित कारयालें को भी जानते हैं तो आईए हम इन सब को एक एक करके समझते हैं किसी भी विवसाइक को शुरू करने से पहले उसका पंजी करण सबसे पहले करवाना होता है जिससे आपको अन्य कारयाले में रिजिस्ट्रेशन करवाने में सहायता प्रदान होती है तता जिसके बाद आप आगे की प्रक्रिया के लिए लापकारी होते हैं जिला उद्द्योग कारयाले में रिजिस्ट्रेशन करवाने के बाद आप निगम लाइसेंस के लिए आवेदन कर सकते हैं ये लाइसेंस आपको अपने बिजनस को शुरू करने की अनुमती प्रदान करता है तथा ये ओफलाइन वर ओनलाइन दोनों प्रक्रियां द्वारा प्राप्त किया जा सकता है इसके लिए सिर्फ जिला उद्द्योग कारयाले में ही आवेदन किया जाता है वहीं से हमें अपने बिजनस को शुरू करने की अनुमती मिलती है इसमें आपको उप्यूक्त कानूनी दस्तावेजों की आवशक्ता पड़ती है जो कि भारत सरकार द्वारा माननेता प्राप्त हो अत्वा प्रमानित हो इसके अलावा आपको जिला उद्योग कारयाले के पंजिकरन की कॉपी और अपने बिजनस मॉडल के अवशक्ता होती है कई कारोबारियों को ये सवाल हो सकता है कि उनको अगर निगम लाइसेंस बनवाना है तो वो आखिर कहां से बनवाएं या कौन से कारयाले में जाएं तो इसका जवाब होगा निगम लाइसेंस नगर निगम विकास प्रादिकरन या जिला उद्योग कारयाले में बनता है ये license इस बात पर बनता है कि आप जो लगू उद्द्योग शुरू करने जा रहे हैं उसमें किस चीज की service होगी या manufacturing होगी कौन सी machine लगाई जाएगी, किस प्रकार का कारी यहां किया जाएगा तथा पूरा प्योरा देना होता है निगम license पाने के लिए निमन कागजी दस्तावेजों की जरूरत पढ़ती है जिला उद्द्योग कारेयाले में registration की copy, जहां लगू उद्द्योग शुरू होगा उसमें मालिकाना हक की copy अगर जगा रेंट पर है तो उसके rent की copy, लगू उद्द्योग के plan की copy, license की fees यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि किसी भी लगू उद्द्योग को सिर्फ industrial या confirming area में ही शुरू किया जा सकता है इसलिए यह ध्यान रखें कि जब भी आप business registration के लिए आवेदन करें तो उसमें जगा industrial या confirming area ही हो ऐसा नहीं होने पर आवेदन reject हो जाता है और आप अपने कारोबार के लिए लाप्रद नहीं होंगे अब आप एक नए business की शुरुआत करने जा रहे हैं तो आपको अपने कारोबार के साथ आपकी company में काम कर रहे करमचारियों की सुरक्षा भी ध्यान में रखनी होगी ऐसे में सरकार ने उन सब करमचारियों को सुरक्षा देने के लिए अलग और सू विवस्तित विवस्ता बनाई है जिसके अनुसार किसी भी बिजनस को शुरू करने के लिए तीन महीने में fire and safety department से non-object certificate यानि की NOC लेना अवश्यक है NOC लेने के लिए आपको अपने लगू द्योग में आग जैसे हालातों से बचने के उपाय और उपकरणों के बारे में सरकार को विवरन देना अवश्यक होता है अपने बिजनस को शांती पूरवक निरंतर चलाने के लिए आपको फैक्टरी लाइसेंस की जरूरत पड़ती है ताकि भविश्य में आपको और आपकी कमपनी को किसी प्रकार की कानूनी कारवाई का सामना ना करना पड़े और आपकी कमपनी लगातार चलती रहे ये लाइसेंस को लेबर डिपार्टमेंट द्वारा जारिक किया जाता है तथा इसको प्राप्त करने के लिए भी हमें कुछ दस्तावेजों की जरूरत पड़ती है जो आपके निर्धारी दस्तावेजों के अतिरिक्त है और निम्न है इन्वायमेंटल कंसेंट कॉपी को परियावरन विभाग जारी करता है जिसमें लिखा होता है कि आपकी फैक्टरी से परियावरन को नुकसान नहीं होगा इस लाइसेंस के बिना उद्द्योग शुरू तो किया जा सकता है लेकिन अधिक दिन तक नहीं चलाया जा सकता इस को पाने के लिए संबंदित कारोबारी को अपने कारोबार की पूरी प्रोफाइल डिपार्टमेंट को दिखानी जरूरी है तो यह तमाम वो चीजें थी जो आपको करनी पड़ेंगी बिजनस शुरू करने से पहले क्यूंकि अगर आपने यह सब फॉर्मलिटी पूरी नही भरना चाहते तो स्टे पॉजिटिव और अपने बिजनस को आगे बढ़ाने के लिए अगर आपके पास पी कोई आईडिया है तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने बिजनस को खूब ग्रो कीजिए आत्म निर्भर बनिए और बिजनस आपका चलता र झापका